प्रिवीव को लेकर एक बार फिर से हम हाजिर हो गए हैं जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि कल की एपिसोड को देखकर दर्शकों का क्या कहना है चले शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं कि आपने शो के ट्रैक में देखा होगा कि कैसे हर्मन और सौमया जो की अभी तक एक दूसरे से नहीं मिले हैं वो कार्व के ज़दा परिशान नज़र आते हैं और ये सब देखकर दर्शक और भी ज़दा खुश हो रहे हैं कि अब जल्दी हर्मन सौमया का मिलन होने वाला है शो में और शो के प्रिकैप में आपने देखा होगा कि कैसे हर्मन और सौमया दोनों एक दूसरे की बाहों में नज़र आते हैं और ये सब देखकर दर्शक बहुत ज़दा खुश हो रहे हैं तो वहीं अपने शो की कहानी में ये भी देखा होगा कि कैसे अब हरक सिंग अपने नए प्लान को अंजाम दे रहा है और उसने किर्णाप करकर रख़्ा हुआ है एक औरत को जो की और कोई नहीं बलकि है सौमय कि नानी जिससे ये पता चल जाएगा हर्मन को भी सौमय ही उसकी असली खुशी है लेकिन कहीं न कहीं दर्शकों को ये डिसपॉइंट कर रहा है क्या कि कब हर्मन की यादास वापस आएगी जहां से बाने वाले ट्रैक में देखना काफ्या मज़दार हो जाएगा क्या कि शक्ती की पूरी कहानी और क्या दोनों मिलकर सब को देने मात और दश्कों को करें खुश ये सब जानने की बंढर मा साथ तिलाल कमा शोरून पस इतना ही और वे पने टेविट शो शक्ती से लिए लेटेस्ट अबडेट और हर रिव्यूस को जानने के लिए सब्सक्राइब करना विटिमान हो देमाया चानल टॉपनी जास फियू टॉपनीज से काजल की रिपोर